आज का हमारा टॉपिक है top five traffic sources for affiliate marketing. Guys, अगर आप ब्लॉग चलाते हैं या एफिलिएट वेबसाइट आपके पास, तो आपको ज्यादा दिक्कत नहीं होती है। क्यों? आपको only low competition keyword find करना होता है, देन उसके बाद उसके बाद उसके ऊपर एक अच्छा खासा आर्टिकल लिखना होता है और गूगल के ऊपर उसको सबमिट करना होता है। देन गूगल हो गया, बिंग हो गया, अदर सर्च इंजन हो गया, वो आपकी वेबसाइट के ऊपर टारगेट traffic को भेजते हैं, जिससे आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाती है। परंतु अगर आपके पास ओनली एक लैंडिंग पेज है, आपके पास वेबसाइट नहीं है, तब आप अपने लैंडिंग पेज या फिर किसी अदर सोर्स के ऊपर टारगेट traffic कैसे भेजें, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो इसी के आंसर देने के लिए आज का मैंने ये वाला पूरा का पूरी वीडियो बनाई है, जिसके अंदर मैं आपको टॉप फाइव traffic सोर्स बताऊंगा जिससे आप अपनी Affiliate Marketing कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप चीप और फास्ट वेब होस्टिंग ढूंढ रहे हैं तो आपको होस्टिंगर को ट्राई करना चाहिए। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे रखा है। इसके साथ साथ आप मेरे Instagram और Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर मैं आपको और भी ज्यादा वैल्यू प्रोवाइड करूंगा। चलिए अब हम अपनी वीडियो की तरफ मूव करते हैं। सो गाइस, हमारा पहला traffic सोर्स है माइंस डॉट कॉम। बहुत ही अमेजिंग साइट है। इसके ऊपर सारा टायर वन कंट्री का traffic आता है, लाइक यूएस, यूके, कनाडा। अब मैं आपको इसका traffic दिखाता हूं कि इसके ऊपर मंथली कितना traffic आता है। तो इसके लिए हम किसका यूज करेंगे, सिमिलर वेब का यूज करेंगे। तो मैं जैसे सिमिलर वेब के ऊपर क्लिक करता हूं तो यहां पर दिखा रहा है इसका traffic कुछ दिनों से घटा है, परंतु अभी भी इस वेबसाइट के ऊपर करीब 1.65 मिलियन का traffic आता है। ठीक है, तो इसका मतलब इस वेबसाइट के ऊपर अच्छा खासा traffic है। अब इसके ऊपर आपको काम कैसे करना है वह भी मैं आपको बता देता हूं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कंपोज के ऊपर क्लिक करना है। देन यहां पर आपको कुछ नहीं करना है, यहां पर आपको वैल्यू प्रोवाइड करनी है। अब आप वैल्यू कैसे प्रोवाइड करेंगे, वैल्यू प्रोवाइड करने के लिए आपको क्या करना है, कम से कम 200 वर्ड का एक पोस्ट लिखना है। क्या करना है, एक 200 वर्ड का एक पोस्ट लिखना है और पोस्ट लिखने के बाद अपना लिंक प्रोवाइड करना है। ठीक है, इतना काम कर दिया। देन उसके बाद आपको टैग्स के ऊपर क्लिक करना है और यहां पर अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड आपको टैग्स देने हैं, पांच छह सात जितने भी टैग्स देने टैग्स दे देने। और टैग्स को ऐड करने के बाद आपको सेव टैग्स के ऊपर क्लिक करना, देन पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना। अब क्या बेनिफिट होगा, जैसे आपने इसके अंदर पोस्ट करी तो कुछ इंप्रेशन तो ये दे देगा, ठीक है। देन उसके बाद जो आपने हैशटैग्स का यूज किया है, उन हैशटैग्स की मदद से आपकी पोस्ट और भी ज्यादा आगे जाएगी, मतलब इसके ऊपर क्या और भी ज्यादा उसकी रीच बढ़ेगी। तो इससे क्या हो जाएगा, आपकी जो पोस्ट है काफी ज्यादा लोगों तक जाएगी, लोग आपकी पोस्ट को पढ़ेंगे। अगर उनको आपका जो आपने अच्छी खासी पोस्ट लिखी है पसंद आई, उन्हें उसके अंदर वैल्यू नजर आई, तो वो क्या करेंगे, आपके लिंक ऊपर क्लिक करेंगे और वहां पर जाकर आपके प्रोडक्ट को परचेज कर लेंगे। तो सबसे बेस्ट सोर्स है माइंस डॉट कॉम। ठीक है, अगर आप इसके अंदर अपना एनालिटिक्स चेक करना चाहते हैं डे बाय डे कि भाई मुझे कितना इंप्रेशन मिल रहा है और कितने लोग मेरे पेजेस के ऊपर क्लिक कर रहे हैं, तो आप किसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं, एनालिटिक्स के ऊपर। तो मैं आज का अपना पूरा एनालिटिक्स दिखाता हूं। आज मैंने सुबह एक पोस्ट की थी तो उसे कितना इंप्रेशन मिला है और कितना उसके ऊपर traffic आया है, वो पूरा यहां पर आपको दिख जाएगा। सो गाइस, अभी एनालिटिक्स ओपन नहीं हो रहा है, बट आप क्या कर सकते हैं, एनालिटिक्स पर जाकर अपने डे बाय डे की पूरी ट्रैकिंग सर्च कर सकते हैं कि आपकी जो पोस्ट है उसके ऊपर कितने इंप्रेशन आया है और कितने लोगों ने आपके लिंक के ऊपर क्लिक किया है। सारा आपको यहां पर डाटा मिल जाएगा।
नेक्स्ट हमारा traffic सोर्स है मीवी। बहुत ही अमेजिंग साइट्स है। आप यहाँ पर तीन तरीके से traffic जनरेट कर सकते हैं। वो तीनों तरीका मैं आपको आगे बताऊंगा। पहले मैं आपको इस वेबसाइट के ऊपर मंथली कितना traffic आता है वह बता देता हूं। तो उसके लिए हम सिमिलर वेब का दोबारा यूज करेंगे। तो जिसमें सिमिलर वेब के ऊपर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर गाइस आपको दिख रहा है इसका traffic भी डिक्रीज हुआ है, परंतु अभी भी इस वेबसाइट के ऊपर 11.11 मिलियन पीपल्स आते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, इस वेबसाइट के ऊपर अगर हम काम करें तो हमारी वेबसाइट के ऊपर या हमारे लैंडिंग पेज के ऊपर अच्छा खासा traffic चला जाएगा। तो अब तीन सोर्स कौन से हैं जिसके माध्यम से आप अपने लैंडिंग पेज या अपनी वेबसाइट के ऊपर traffic भेज सकते हैं, वही मैं आपको बता देता हूं। तो पहला सोर्स क्या है, जनरल पोस्ट करना। जैसे हम Facebook के ऊपर पोस्ट करते हैं उसी प्रकार आपको क्या करना है, इसके ऊपर जनरल पोस्ट करना है। आपको इसके ऊपर अकाउंट बनाना है, देन इसके ऊपर जनरल पोस्ट करना है। कैसे करेंगे, जैसे आपको जैसे आप होम पेज के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है tell your contacts what happening, इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर क्या करना है, इसके अंदर अपना सीधे लिंक मत पेश करना कभी भी, कम से कम 20 से 30 लाइन लिखनी है। 20 से 30 लाइन लिखने के बाद आपको लिखना है क्लिक here, then उसके बाद आपको यहाँ पर हैशटैग लगाने हैं, देन पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है। और गाइस यहाँ पर पब्लिक को सिलेक्ट करना ना भूले। अगर आपने यहाँ पर प्राइवेट को सिलेक्ट कर लिया तो आपकी पोस्ट ओनली आप तक ही रह जाएगी, लोगों तक नहीं जाएगी, और हैशटैग की मदद से आपकी पोस्ट की रीच बढ़ेगी। तो फर्स्ट तरीका आपका ये हो गया कि जनरल पोस्ट करके भी आप लोगों तक अपने जो प्रोडक्ट है उसको टारगेट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है ग्रुप्स। ग्रुप्स में आप कैसे काम करेंगे मैं आपको बताता हूं। आपको ब्राउज ग्रुप के ऊपर क्लिक करना है और अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड यहां पर जितने भी ग्रुप्स हैं उनको सर्च कर लेना। जैसे मेरा आ, मेरा प्रोडक्ट क्या है कीटो, तो मैं यहां लिख दूंगा कीटो, कीटो डाइट, ठीक है। देन मैं यहाँ पर क्या कर दूंगा, सर्च पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, मेरे पास करीब लगा लो 100, 200, 300, 400 ग्रुप्स आ जाएंगे। यहाँ पर जितने उतने ग्रुप्स आए जा रहे हैं इसके अंदर, है ना। तो आप कितने भी ग्रुप है सब, अब आपको क्या करना है, इन ग्रुप्स को ज्वाइन करना है, करीब 20 से 25 ग्रुप ज्वाइन करने हैं, ठीक है। अब ग्रुप ज्वाइन करने के बाद कैसे काम करना है वह मैं आपको बताता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इस ग्रुप के अंदर कोई पोस्ट करना चाहता हूं, तो आपको क्या करना है, पोस्ट टू दिस ग्रुप, इसके ऊपर क्लिक करना है। देन उसके बाद इसके अंदर कम से कम 300 वर्ड का एक पोस्ट लिखना है। तो पोस्ट लिखने के बाद आप अपना लिंक दे सकते हैं, ठीक है। और यहां पर दोबारा हैशटैग का यूज करना है, एंड हैशटैग का यूज करने के बाद आपको यहां पर पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। दैट्स इट, आपकी इस ग्रुप के अंदर पोस्ट हो जाएगी। और करीब आपको रोज 2 से 3 इसी प्रकार के पोस्ट करने हैं। तो इस प्रकार, इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं, ग्रुप्स के अंदर अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। देन थर्ड तरीका इसके अंदर क्या आता है, पेजेस। पेजेस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है मीवी के अंदर, ठीक है। पेजेस के अंदर आपको स्पैमिंग नहीं करनी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, पेजेस के अंदर वैल्यू प्रोवाइड करनी है। पहले आपको क्या करना है, पेजेस में जाना है, ब्राउज, ब्राउज पेजेस के ऊपर क्लिक करना है और यहां पर अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड पेजेस को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब पेजेस आपने सेलेक्ट कर लिए और 20 पेजेस को आपने ज्वाइन कर लिया। अब पेजेस में आपको क्या करना है, पोस्ट लिखनी है, ठीक है। पोस्ट लिखने के बाद आपको लिंक नहीं देना है, आपको कम से कम 15 दिन तक ओनली वैल्यू प्रोवाइड करनी है। जब लोगों को आपके ऊपर ट्रस्ट बढ़ जाए, वो आपके पेजेस को पढ़ने लग जाए और एंगेजमेंट आनी स्टार्ट हो जाए, देन उसके बाद आपको क्या करना है, पेजेस के अंदर लिंक देना है। अगर आप शुरू से ही उसमें लिंक देना स्टार्ट कर देंगे तो मीवी आपको ब्लॉक कर देगा। पेजेस के लिए ज्यादा स्ट्रिक्ट है, तो यहां पर सोच समझ के काम कीजिएगा। तो ये हो गया आपका दूसरा traffic सोर्स।
अब हम आते हैं अपने तीसरे traffic सोर्स की तरफ, जो बहुत ही ज्यादा कॉमन है और आपको भी पता होगा। हमारे तीसरे traffic सोर्स का नाम है Facebook. ठीक है, Facebook के ऊपर Monthly कितने विजिटर्स आते हैं वो भी हम चेक कर लेते हैं। हम सिमिलर वेब के ऊपर क्लिक करते हैं, देन उसके बाद हम देखते हैं इसके अंदर करीब, कहां चला गया, इसके अंदर करीब 21 बिलियन, 21.5 बिलियन पीपल्स आती है Monthly में। सबसे ज्यादा बड़ा, सबसे बड़ा traffic सोर्स है हमारा सिमिलर वेब। इसके अंदर 21 बिलियन पीपल Monthly आते हैं। अब इसमें काम कैसे करना है वह भी मैं आपको बता देता हूं। काम करने के लिए हम इसमें ग्रुप्स का यूज करेंगे, क्योंकि ग्रुप्स के अंदर पोस्ट करना बहुत ज्यादा आसान होता है। आपको क्या करना है, अपने नीश से रिलेटेड यहां पर क्या करना है, कम से कम 10 या 20 30 जितने ग्रुप हो उतने ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए अपने नीश से रिलेटेड। जैसे मैंने यहां पर 3 ग्रुप्स को ज्वाइन कर रखा है, ठीक है। देन उसके बाद कैसे काम करना है वह भी मैं आपको बता देता हूं। आपको क्या करना है, उन ग्रुप्स को ज्वाइन करना है जिसके अंदर आप पोस्ट कर सके। देन उसके बाद आपको क्रिएट पब्लिक पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। यहां पर क्या करना है, करीब 200 वर्ड का एक पोस्ट लिखना है और ऐसा पोस्ट लिखना है कि बंदा उसको पढ़ने के बाद आपके लिंक के ऊपर क्लिक करने के लिए मजबूर हो जाए। तो 200 वर्ड का पोस्ट लिखना है। देन उसके बाद आपको अपना लिंक पेस्ट करना है और यहाँ पर हैशटैग्स भी जरूर लगाना है ताकि आपके पोस्ट की रीच बढ़ पाए। देन पोस्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। इसी प्रकार आपको 20 ग्रुप्स के अंदर अपनी पोस्ट करनी है और गाइस उसके नीचे आपको एक लाइन जरूर लिखनी है, अगर if you like my product please comment और डीएम मी, ये जरूर लिखना है ताकि क्या हो बंदा, इससे आपको ये पता लग जाएगा कितने बंदे आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। अगर उन्हें आपका प्रोडक्ट पसंद आएगा तो वो नीचे कमेंट करेंगे या आपको डीएम करेंगे, तो उसके बाद आपको उनको फॉलोअप लेना है और उनको कन्वर्ट कर देना है। ये सबसे बड़ी स्ट्रेटेजी होती है Facebook की, कि उसके अंदर हमें कन्वर्जन कैसे करना है, कमेंट और डीएम जरूर लिखना है। तो ये हमारा हो गया तीसरा सोर्स Facebook. अब हम आते हैं अपने चौथे traffic सोर्स की तरफ, उसका नाम है कोरा। कोरा बहुत ही अमेजिंग वेबसाइट है, यहां से आप हजार और 2000 3000 तक का traffic उठा सकते हैं, ठीक है। पहले मैं आपको इसके अंदर Monthly कितना traffic आता है वह दिखा देता हूं। तो हम जैसे सिमिलर वेब के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमें यहां पर दिखाई देता है, वन सेकेंड, एक सेकेंड, तो हमें यहां पर दिखाई देता है कोरा के ऊपर करीब 550 मिलियन पीपल Monthly बेसिस पे आते हैं। Facebook के ऊपर आता है 21 बिलियन और कोरा के ऊपर आता है 550 मिलियन। अगर आप यहां पर अच्छे से काम करते हैं तो यहां से भी आप अच्छा खासा traffic अपनी एफिलिएट वेबसाइट या अपने लैंडिंग पेज के ऊपर ले जा सकते हैं। अब मैं यहां पर आपको दो तरीके बताऊंगा जिसके, जिसके माध्यम से आप अपने लैंडिंग पेज के ऊपर traffic ले जाएंगे। पहला तरीका क्या है, आपको इसके ऊपर एक स्पेस क्रिएट करना है। जैसे मैंने यहां पर अपने दो स्पेस क्रिएट कर रखे हैं, ठीक है। स्पेस क्रिएट करना है और स्पेस के अंदर अगर आप अपना लिंक डायरेक्ट शेयर करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने यहाँ पर अपने स्पेस के अंदर डायरेक्ट लिंक शेयर कर रखा है। तो गाइस देखिए मैंने अपने स्पेस के अंदर सीधे डायरेक्ट लिंक शेयर कर रखे, क्योंकि अगर आप स्पेस के अंदर लिंक शेयर करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। ये नहीं आप अपने स्पेस के अंदर लिंक शेयर करें, किसी और के स्पेस में भी लिंक शेयर करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, पर लिंक शेयर करने की एक टेक्निक है, उसी को फॉलो करना है। आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, देन ऐड क्वेश्चन की जगह यहाँ पर शेयर लिंक आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। देन जिस भी स्पेस के अंदर आप लिंक शेयर करना चाहते हो उसको सेलेक्ट करें, यहाँ पर अपना लिंक पेस्ट करें और शेयर लिंक के ऊपर क्लिक कर दे, दैट्स इट, आपका लिंक वहां पर शेयर हो जाएगा।
चाहे आप हजार लिंक शेयर करें, चाहे दो हजार लिंक शेयर करें, कोई दिक्कत नहीं है, आपको कोरा ब्लॉक नहीं करेगा। अगर आप आंसर करते समय लिंक शेयर करते हैं तो उस दौरान कोरा आपको ब्लॉक कर देता है, परंतु आंसर कैसे करना है वो भी मैं आपको सिखा देता हूं। हमारा दूसरा सोर्स क्या है, आंसर के माध्यम से traffic को लाना। कैसे लाएंगे, यहाँ पर सर्च कोरा लिख रहा है, यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना जो प्रोडक्ट है उससे रिलेटेड क्वेश्चन को सर्च करना है। अब आपको क्या करना है, जहां पर ये सर्च कोरा लिख रहा है ना, यहां पर आपको क्या करना है, अपना प्रोडक्ट का नाम लिखना है। जैसे मैं यहाँ पर अपना प्रोडक्ट का नाम क्या लिखता हूं, कीटो डाइट, ठीक है, एंटर पे क्लिक कर दिया। देन उसके बाद क्या हो जाएगा, कोरा के अंदर जितने भी कीटो डाइट से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे सभी यहां पर आ जाएंगे। आपको क्या करना है, किसी भी एक क्वेश्चन को चूज करना है और चूज करने के बाद आपको वहां पर कम से कम 300 से 400 और मैक्सिमम 500 वर्ड का एक आंसर लिखना है, ठीक है। अगर आप 500 वर्ड का आंसर लिखते हैं और उसके अंदर एक लिंक देते हैं तो कोई इश्यू नहीं है, परंतु अगर आप 10 वर्ड का आंसर लिखते हैं और उसके अंदर 5 लिंक दे देते हैं तो कोरा आपको हाथों हाथ ब्लॉक कर देगा। तो ये टेक्निक है कोरा के अंदर आंसर करने की। आपको आंसर पे क्लिक करना है और करीब 500 वर्ड का एक आंसर लिखना है, देन उसके बाद उसमें आप एक लिंक दे दो, कोरा आपको ब्लॉक नहीं करेगा। तो हमारा चौथा traffic सोर्स था कोरा, जहां से आप 1000, 2000, 3000 या मिलियंस में भी traffic अपने लैंडिंग पेज या वेबसाइट के ऊपर लेके जा सकते हैं। अब हमारा फाइनल traffic सोर्स आता है मीडियम डॉट कॉम। मीडियम एक बहुत ही अमेजिंग साइट है जहां से आप क्या कर सकते हो, गूगल के माध्यम से अपने लैंडिंग पेज के ऊपर या अपनी वेबसाइट के ऊपर traffic ला सकते हैं। कैसे लाएंगे वह भी मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका traffic जानते हैं कि मीडियम के ऊपर मंथली कितना traffic आता है। तो हमें हमारे पास सिमिलर वेब बताता है कि मीडियम के ऊपर इस समय 204.95 मिलियन, मतलब 204.95 मिलियन का traffic आ रहा है इस समय, ठीक है। अब कैसे काम करना है वह भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके अंदर जाना है और स्टोरीज के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। स्टोरीज पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर क्या करना है, जो आपका राइट स्टोरी इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। राइट स्टोरी के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, करीब इसके अंदर 500, 700 नहीं, 1000 वर्ड का आपको एक आर्टिकल लिखना है। क्या करना है, एक 1000 वर्ड का आर्टिकल लिखना है और एक लो कंपटीशन का कीवर्ड फाइंड करना है। क्या करना है, जो आपका प्रोडक्ट है, पहले आपका जो प्रोडक्ट है उसको आइडेंटिफाई करो, आपका प्रोडक्ट क्या है, ठीक है। उस प्रोडक्ट से रिलेटेड आपको क्या करना है, थोड़ी जानकारी इकट्ठी करनी है। उस जानकारी से आपको 1000 वर्ड का पोस्ट बनाना है, ठीक है। और उससे आपको एक लो कंपटीशन कीवर्ड फाइंड करना है जिसको आपको टाइटल में रखना है। और यहाँ पर आपको क्या कर देना है, पूरा का पूरा अपना जो आर्टिकल आपने बनाया यहाँ पर पेस्ट कर देना है। और यहाँ आप कम से कम 2 लिंक दे सकते हैं, ठीक है। 2 लिंक दे देंगे कोई दिक्कत नहीं, पर 2 से ज्यादा लिंक देंगे तो आपको ये वाला मैसेज आएगा जो मुझे भी आ रहा है, क्योंकि मैंने किसी के कुछ जो मेरे पोस्ट उसके अंदर स्पैमिंग करी जिस वजह से मुझे ये वाला मैसेज आ रहा है। बट मेरा अकाउंट अभी तक ब्लॉक नहीं हुआ है, क्योंकि अब मैंने स्पैमिंग स्पैमिंग क्या कर दी, कम कर दी है, जिससे ये मुझे ब्लॉक नहीं कर रहा है। अगर मैं अपना स्पैमिंग का लेवल अब दोबारा बढ़ा दूंगा तो ये मुझे हाथों हाथ ब्लॉक कर देगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ओनली 2 ही लिंक देना है, 2 लिंक से ज्यादा नहीं देना है और पर डे पोस्ट करना है, ठीक है। अपने प्रोडक्ट का से रिलेटेड इंफॉर्मेशन गैदर करो, रोज एक पोस्ट बनाओ, 2 लिंक दो, दैट्स इट, ठीक है। अब कैसे आपको लिंक देनी है मैं आपको दिखा देता हूं।
तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर अपनी स्टोरीज के ऊपर जाता हूँ एंड जो मैंने यहाँ पर स्टोरीज पब्लिश कर रखी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर क्या करी है, बेहतर स्टोरीज पब्लिश कर रखी है। इसमें से एक स्टोरी को मैं ओपन कर लेता हूँ, इसी को ओपन कर लेता हूँ स्टोरी को। ठीक है, आपको ऐसे करना है, यहाँ पर अपना कीवर्ड डालना है और यहाँ पर आपको क्या करना है, करीब 1000 से 1200 वर्ड की आर्टिकल लिखना है। ठीक है, और बीच बीच में आपको क्या करना है, यहाँ पर लिंक्स देना है। लिंक कैसे देंगे, जैसे फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पर लिंक देना है तो इस पर क्लिक करेंगे, देन राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिंक ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पर अपना एफिलिएट प्रोडक्ट का लिंक दे देना है। ठीक है गाइस, देखो मैंने आपको बताया था ना दो से ज्यादा लिंक दिए हैं, तो यहाँ पर मैंने एक दो दो लिंक दिए ओनली। ठीक है, आपको दो से ज्यादा लिंक नहीं देने हैं। अगर आप दो से ज्यादा लिंक देंगे तो आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा। और मीडियम में क्या बेनिफिट है वो मैं आपको बताता हूँ। मीडियम का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है, अगर आप इसके अंदर लो कॉम्पिटिशन का कीवर्ड फाइंड करते हैं, ठीक है, उसके ऊपर एक हजार वर्ड का आर्टिकल लिखते हैं, तो मीडियम का डीएपी है 95 से ज्यादा, तो आपकी पोस्ट क्या हो जाएगी, गूगल के ऊपर रैंक हो जाएगी। और आपको पता ही है, अगर आपकी पोस्ट गूगल के टॉप पोजीशन पर रैंक हो रही है तो उसके ऊपर traffic आना ही आना है। ठीक है, अगर आपके इस पोस्ट के ऊपर traffic आएगा तो ऑटोमेटिकली आपके इंटरनल लिंकिंग की वजह से आपके लैंडिंग पेजेस और आपकी वेबसाइट के ऊपर traffic जाएगा, जिससे आप क्या कर पाएंगे, अपनी सेल्स को जनरेट कर पाएंगे। और सारा traffic कैसे आएगा, टारगेटेड, क्योंकि बंदा जब बंदा जब गूगल के ऊपर किसी चीज को सर्च कर रहा है तो कुछ ना कुछ सोच के तो सर्च कर रहा है, और आपके पोस्ट उसे नंबर वन पे दिखाई दे रही है, तो उसकी जो सोच है उसी से मिलती जुलती आपकी पोस्ट दिखाई दे रही है। तो इससे क्या हो जाएगा, जो आपका टारगेट traffic है वही आपके मेन लैंडिंग पेज के ऊपर आएगा और उससे आप क्या कर पाएंगे, अपने कन्वर्जन्स को कर पाएंगे। तो गाइस आज मैंने आपको टॉप फाइव traffic सोर्सेज बताए हैं जिसके माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, अपने लैंडिंग पेजेस या वेबसाइट के ऊपर traffic को इंक्रीज कर सकते हैं और अपनी अर्निंग को इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।